Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना pharmacology का चैप्टर नंबर 12 का लास्ट लेक्चर, है ना। यानी कि हम लोग क्या पढ़ रहे थे, कीमोथेरेपेटिक एजेंट पढ़ रहे थे, और यहां पर हम लोग लास्ट एजेंट की तरफ आ गए हैं, that is anti neoplastic agent, जिसको कि हम लोग फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में पढ़ चुके हैं। क्या कहते हैं इनको? अरे बोलो बोलो। यस, कैंसर को रोकने वाले या एंटी कैंसर एजेंट भी बोल देते हैं। सुन लिया मैंने, परेशान ना हो, तुम्हारी बात है जब आवाज होती है मेरे कान तक आ जाती है। <laughs> ठीक है, तो कहां पढ़ा है हम लोगों ने इसको? d pharm फर्स्ट ईयर में ही पढ़ रखा है। पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? ठीक है, तो d pharm फर्स्ट ईयर में पढ़ रखा है। लास्ट लेक्चर था फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का, तो वही सारी चीजें रहेंगी ऑलमोस्ट, थोड़ा बहुत यहाँ पे चीजें एक्स्ट्रा रहेंगी, डोज वगैरह देख लेते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो क्या होते हैं एंटी नियोप्लास्टिक? तो antineoplastic drugs are medication used to treat cancer. Cancer को ठीक करने वालों को एंटी नियोप्लास्टिक कहते हैं। Other names for anti neoplastic drugs are anti cancer drugs, chemotherapeutic drug, chemo drug, cytotoxic drugs और हजार्डस ड्रग्स। ये सारे नाम भी हम लोग इसके लिए अलग अलग इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है? These drugs comes in many forms including liquids और पिल्स, है ना। ये लिक्विड और पिल्स दोनों ही रूप में अवेलेबल है। अब लेकिन बेटा यहां ध्यान रखना, इसका क्लासिफिकेशन बहुत बड़ा है pharmacology के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। तो यहां पर ये एंटी कैंसर ड्रग वन नहीं लिखा हुआ है एक्चुअली, तुम लोग चाहो तो इसको ना एक साथ बना सकते हो। एक साथ क्या रहेगा, जैसे कि साइटोटॉक्सिक ड्रग वन और इसी में नीचे वाला टेबल साइटोटॉक्सिक ड्रग टू, यानी कि यहां से उठा करके इसको यहां जोड़ दोगे तो बहुत लंबी सी हो जाएगी इस तरीके से, ठीक है। तो इसको ऊपर नीचे करके ये बनी हुई है, बात समझ में आ रही है। तो साइटोटॉक्सिक ड्रग वन कौन कौन आ गया? अल्काइलेटिंग एजेंट्स हैं। अल्काइलेटिंग एजेंट के अंदर nitrogen mustards, ethyl enamine, nitros nitrosourea, alkyl sulfonate, ठीक है, ट्राईएजीन और मिथाइल हाइड्राजीन। उसके बाद प्लेटिनम कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस हैं जो कोऑर्डिनेट बना लेते हैं। फोलेट एंटागोनिस्ट है, फोलेट को बनने से रोकेंगे। प्यूरिन एंटागोनिस्ट है, प्यूरिन नहीं बनने देंगे कैंसर सेल के अंदर। पायरिमिडीन एंटागोनिस्ट है, ठीक है ना, जो पायरिमिडीन्स होते हैं उनको फॉर्म नहीं होने देंगे, नए जो सेल ग्रोथ होते हैं, है ना। पायरिमिडीन पता नहीं सब डीएनए फॉर्मेशन में चाहिए होते हैं। नए सेल जो बन रहे हैं यानी कि रेप्लिकेट हो गए, कैंसर में क्या है, बहुत सारे अनकंट्रोल्ड ग्रोथ हो रही है। तो यहां पे थोड़ा सा समझा दूं मैं, समझो बात को। कैंसर में क्या है, Uncontrolled growth of cell, यानी कि एक सेल खटाक से दो सेल में टूटेगा, फिर ये दो सेल में टूटेंगे, फिर ये दो सेल में टूटेंगे। जब ये एक सेल दो सेल में टूटता है तो डीएनए हर बार क्या हो रहा है, रेप्लिकेट हो रहा है। डीएनए क्या हो रहा है, रेप्लिकेट हो रहा है। और डीएनए जब रेप्लिकेट होता है, प्यूरिन्स, पाइरिमिडीन्स, फॉस्फेट, ये सब चीजें चाहिए होती है हमको, तो वही सब चीजें हैं यहाँ पर, है ना। एंटी मेटाबोलाइट्स, जो मेटाबोलाइट्स हैं, मेटाबॉलिक पार्ट्स होते हैं, उनको रोक देगा यहाँ पर, ठीक है ना। आज सब में एक एक एग्जांपल तुम्हें याद रखना है, जैसे अल्काइलेटिंग एजेंट है, इसके अंदर नाइट्रोजन का मस्टर्ड कंपाउंड है। अगर कोई तुम्हें लगता है कि ये ड्रग मेरा पड़ा हुआ है, समझा हुआ है, तो उसको इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंस दोगे, अदरवाइज कोई भी एक एक दो दो ड्रग या एक एक ड्रग सबके अंदर एग्जाम्पल के तौर पे याद रखनी है तुम लोगों को, ठीक है। अगर फर्दर आ जाएं, माइक्रोट्यूब्यूल डैमेजिंग एजेंट, माइक्रोट्यूब्यूल्स क्या काम करते हैं, सेल के माइटोसिस में हेल्प करते हैं। इसके अंदर तीन कैटेगरी है, विंका अल्कलॉइड, टैक्सेन्स और estramustine. Then topoisomerase two inhibitor, topoisomerase क्या काम करते हैं, ये भी क्या है, डीएनए रेप्लिकेशन में हेल्प करते हैं। टोपोआइसोमरेज वन इनहिबिटर, एंटीबायोटिक्स हैं कुछ और मिसलेनियस है। तो कहीं ना कहीं सेल्स की ग्रोथ को रोकने के लिए तमाम ड्रग्स हैं जिनका इस्तेमाल होता है। अब ये बहुत ज्यादा है, बहुत बड़ा है क्लासिफिकेशन, फिर कहूंगा थोड़ा थोड़ा करके याद करेंगे। जैसे कि मान लो एक दिन में क्या पढ़ लिया, अल्काइलेटिंग एजेंट, इसके एक दो तीन चार पांच छह पार्ट याद कर लिए। फिर अगले दिन देख लिया प्लेटिनम कंपाउंड, इसके अंदर से प्लेटिनम के अंदर सिस प्लेटिन, मिलता जुलता नाम याद कर लिया, ठीक है ना। फोलेट एंटागोनिस्ट, इसके अंदर जैसे मीथोट्रीजेट, ये नाम याद आ रहा होगा, हम लोग पहले भी यूज कर चुके हैं, ठीक है। प्यूरिन्स के अंदर मरकैप्टोप्यूरिन, प्यूरिन, गुआनिन, ठीक है ना, सिक्स और सिक्स लगा हुआ है, थायोगुआनिन, मरकैप्टोप्यूरिन। पायरिमिडीन में फ्लोरोयूरासिल होता है ना, यूरासिल होता है, तो फाइव फ्लोरो यूरासिल, जो नाम जाने पहचाने से लगेंगे उनको हम लोग क्या कर लेंगे, याद कर रख लेंगे। बात समझ में आ रही है, ठीक है। और नाइट्रोजन मस्टर्ड्स के अंदर अगर हम बात करें तो मैक्लोर इथेनामाइन, थायोपेटा, then busulfan, lomustine या कार्मस्टीन, कोई भी एक याद रख सकते हो। इसमें से डाइकार्बाजिन, डाइनिया डकार्बाजिन है, ठीक है, then प्रोकार्बाजिन है। तो धीरे धीरे याद, जैसे मिथाइल हाइड्राजीन के अंदर जीन जीन वर्ड आ गया, जीन और जीन, इस तरीके से कॉम्बिनेशन बना करके याद करने की कोशिश करोगे, क्लासिफिकेशन अदरवाइज दिक्कत देगी ये, ठीक है। अब इन सब ड्रग्स को मैंने क्या कर दिया है, सबके अंदर ज्यादा ज्यादा ड्रग नहीं है, एंटीबायोटिक के अंदर काफी सारी एंटीबायोटिक दे रखी है, ठीक है ना, और बाकी सबके अंदर एक एक दो दो एग्जाम्पल है। तो इसीलिए यहां पर क्या है, डोज की जब बात आएगी तो डोज मैंने सबकी यहाँ मेंशन की हुई है, ठीक है, टू से three M G per K G per day oral वगैरह ये सब। तो यहां पर तुम्हें थोड़ा सा क्या रहेगा, कोशिश ये करना बेटा, कोशिश ये करना कि जो ड्रग यहां पढ़ो साथ के साथ ही उसकी डोज जितनी याद हो जाए, अगर दो तीन तो सही सही डोज याद हो जाए उसकी डोज यहां लिख लेना, ठीक है ना। कम से कम दो तीन डोज सही सही याद हो जाएंगी तो जब जनरल क्वेश्चन आएगा कि write down the dose of any four compound या एनी थ्री कंपाउंड, तो उसको तुम लोग लिख पाओगे, ठीक है ना। अदरवाइज यहाँ मैंने सबकी डोज लिख दी है, पूरा एक पेज ही भरा हुआ है डोज से। नेक्स्ट फिर यहां तक आ जाता है। नेक्स्ट फिर आता है इंडिकेशन। इंडिकेशन में कुछ नहीं करना, all types of cancers name, all types of cancer name, जितने भी प्रकार के कैंसर हैं उनके नाम याद कर लो, वो सब तुम्हारे इंडिकेशन में आ गया है ना। जैसे कि acute leukaemia, Wilms tumour, Ewing sarcoma, retinoblastoma, rhabdomyosarcoma, ठीक है, इन चिल्ड्रन, बच्चों के अंदर। Otherwise choriocarcinoma, Hodgkin disease, lymphosarcoma, Burkitt's lymphoma, testicular teratomas, seminoma, mycosis fungoides, ये सब नाम है, टाइप ऑफ कैंसर के नाम है ये, ठीक है ना। इनको ठीक करने में या कुछ कैंसर्स को कम करने में, ठीक नहीं करेगा उसको, उनके इफेक्ट को कम कर देगा, उसको कम कर देता है, तो पैलिएशन इफेक्ट को कम करता है। ब्रेस्ट कैंसर हो गया, ओवेरियन कार्सिनोमा हो गया, एंडोमेट्रियल कार्सिनोमा हो गया, माइलोमा हो गया, प्रोस्टेटिक कार्सिनोमा हो गया, क्रोनिक लिम्फेटिक ल्यूकेमिया हो गया, क्रोनिक माइलोइड ल्यूकेमिया हो गया, नॉन हॉडकिन लिम्फोमास हो गया, हेड एंड नेक कैंसर हो गया, लंग्स कैंसर हो गया। इनके इफेक्ट को क्या करते हैं, कम करने के लिए पैलिएशन, इनको ठीक कर देगा, इनके इफेक्ट को कम करेगा। या एडजुवेंट कीमोथेरेपी, एडजुवेंट मतलब सहायक तौर पर, कब drugs are used to mop up, mop up मतलब पोंछ देना, पोछा लगा देना, बिल्कुल साफ कर देना। जब mop up of any residual malignant cell, malignant cell होते हैं कैंसरस सेल, आफ्टर सर्जरी और रेडियोथेरेपी, जब सर्जरी हो गई उसके बाद अगर थोड़े बहुत एक आध सेल बचे हैं तो उस केस में हम इन दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं। कॉन्ट्रा इंडिकेशन वही है, hypersensitivity, severe renal disease, severe auditory, कानों का अगर प्रॉब्लम है कोई, सीवियर बोन मैरो सप्रेशन, अगर बोन मैरो सप्रेस हो गया है, बोन मैरो काम नहीं कर रहा है, रेड ब्लड सेल कायदे से नहीं बन रहे हैं, प्रेगनेंसी और लैक्टेशन है, और special precaution should be taken in patient with renal and hepatic impairment. खैर ये यहां पर आ गया है, renal and hepatic impairment, cardiac disease और माइलो सप्रेशन। माइलो सप्रेशन मतलब वही जो हमारा क्या है, ये बोन का सप्रेशन है। तो ये एक लाइन आ गई कहीं ना कहीं, तीनों चीजें कवर करती है इनमें। तो ये हमारे पास क्या है यहाँ पर कॉन्ट्रा इंडिकेशन है। तो बेटा ये लेक्चर तो वैसे बहुत छोटा है बट इसमें पढ़ना बहुत ज्यादा है। फिर कहूंगा मैं इसको पढ़ने के लिए अपना d pharm फर्स्ट ईयर की फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का anti neoplastic agents पक्का निकाल लेना बाहर, उससे तुमको पढ़ने में काफी ज्यादा आसानी रहेगी, समझने में आसानी रहेगी। छोटू सा लेक्चर था, ये खत्म हो जाता है, लास्ट लेक्चर था, छोटा सा था, बहुत जल्दी खत्म हुआ, बट पढ़ना इसमें बहुत ज्यादा है। और पढ़ना का तरीका क्या है बेटा, रिवाइज करोगे थोड़ा थोड़ा करके, जो चीज टफ है उसको थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, यानी कि याद करना है। बात बाकी नोट्स का लिंक तो डिस्क्रिप्शन में मिल जा रहा है, मजे में सारे नोट्स निकाल ले रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, बढ़िया। कोई प्रॉब्लम आती है उसके बाद भी कॉल करें मुझे, बहुत से बच्चे कॉल करते हैं, बहुत अच्छा लगता है, बच्चों की मैं हेल्प कर पाता हूँ। बहुत से बच्चे कुछ छोटी मोटी कंफ्यूजन में रहते हैं तो वो जब बात कर लेते हैं तो उन्हें कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ सर ने बोल दिया तो अब तो बस ठीक ही होगा, ठीक है ना। बाद बाकी और अच्छी तैयारी करनी है, exit exam वगैरह है, फर्दर और अच्छा प्रिपेयर करना चाहते हैं तो ऐप से जुड़ सकते हो, ठीक है ना। पूरे साल के लिए फीस मात्र ग्यारह सौ रुपये, यानी कि महीने का सौ रुपये भी नहीं पड़ता है जाकर के। और इन सबसे जरूरी चीज जो तुमको ही करनी है वो है रिवीजन बेटा, बिना रिवीजन के कुछ नहीं होने वाला, ठीक है ना। तो पढ़ोगे और फिर रिवाइज करोगे, पढ़ोगे और फिर रिवाइज करोगे। जो पिछला पढ़ लिया है आठ दस दिन हो गए हैं, फिर रिवाइज करो, अदरवाइज दिमाग से सब निकल जाएगा। तो करना क्या है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। All the best.